Good morning students. B S C part 1 के फर्स्ट पेपर में आज हम क्लासिफिकेशन में देख रहे हैं क्लास Aves. जैसा कि हमें पता है इसके अंतर्गत सारे पक्षी या बर्ड्स आते हैं और अभी तक लगभग दस हज़ार स्पीशीज़ हैं जो हमें ज्ञात हैं बर्ड्स की या पक्षियों की। बर्ड्स के लिए कहा जाता है कि ये बर्ड्स आर ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स, क्योंकि इनका विकास रेप्टाइल्स के प्राणियों से हुआ है और स्टडी ऑफ बर्ड्स जो है उसे हम ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। क्लास Aves को दो सब क्लासेस में बांटा गया है, आर्की ऑर्निथीज और नी ऑर्निथीज। सब क्लास आर्की ऑर्निथीज के सारे ही पक्षी आज विलुप्त हो चुके हैं और जो भी पक्षी हमें आज दिखाई पड़ते हैं वो नी ऑर्निथीज के हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्लास Aves के लक्षण। इनका शरीर फेदर्स या परों के द्वारा ढका होता है जिसे प्लूमेज कहते हैं। त्वचा कोमल और ढीली होती है और हाइंड लिम्स पे या पश्च पादों पे शलक पाए जाते हैं। अग्रपाद जो हैं वो उड़ने के लिए मॉडिफाइड होते हैं विंग्स में और पश्चपाद जो हैं वो नॉर्मल होते हैं। वह इनमें चार नखरयुक्त उंगलियां पाई जाती हैं। पश्चपाद की उंगलियां ज़मीन पर दौड़ने, पेड़ों पर बैठने या तैरने के लिए उपयुक्त होती हैं। वेब्ड भी होती हैं कुछ प्रजातियों में। शरीर जो है वो स्ट्रीमलाइंड होता है, सिर छोटा, गर्दन जो है वो इनकी लचीली होती है और पूंछ जो है वो छोटी होती है। मुख चोंच के रूप में मॉडिफाइड होता है और उसमें दांत नहीं होते। जबड़ों पर केवल श्रृंगीय प्लेटें पाई जाती हैं। स्किन जो है वो ड्राई होती है और ग्लैंडलेस होती है, ग्रंथि विहीन होती है। सिर्फ तेल ग्रंथियां और प्रीन ग्लैंड्स जिनको हम कहते हैं वो पाई जाती हैं। एंडोस्केलेटन अस्थियों का बना होता है जो हॉलो होती हैं, यानी कि न्यूमेटिक बोन्स होती हैं, हल्की होती हैं, जो उड़ने में इनको सहायक होती हैं, वज़न कम रहता है इनका। कपाल मोनोकॉन्डाइलिक होता है। कशेरुकाएं जो हैं वो हीट्रोसीलस होती हैं। वक्षीय कशेरुकाएं फ्यूज होके सिनसैक्रम बनाती हैं। स्टर्नम बड़ा होता है व कील युक्त होता है जो उड़न पेशियों को जुड़ने का स्थान उपलब्ध कराता है।
पसलियाँ जो हैं वो द्विशीर्षी होती हैं। इनमें अनक्रिनेट प्रोसेस पाए जाते हैं, अंकुशी प्रवर्ध पाए जाते हैं। क्लेविकल व अंतरक्लेविकल अस्थियाँ मिलकर फर्क्यूला का निर्माण करती हैं। अंतिम पुंछीय कोशिकाएँ समाकित होकर पाइगोस्टाइल का निर्माण करती हैं, यानी कि फ्यूज होके पाइगोस्टाइल बनाती हैं। आ, इनमें आहार नाल वेल डेवलप्ड होती है और फेरिंग्स में क्रॉप तथा अमाशय में गिजार्ड पाए जाते हैं। श्वस श्वासन नलिका के बेस पे सेरिंग्स या वॉइस बॉक्स पाया जाता है। फेफड़े स्पंजी होते हैं, इनमें एयर सैक्स पाए जाते हैं। हार्ट फोर चैम्बर्ड होता है और हृदय से केवल एक दाहिनी धमनी चाप निकलती है। रीनल पोर्टल सिस्टम जो है वो हासित होता है। आरबीसीज या लाल रक्त कणिकाएँ न्यूक्लिएटेड होती हैं, केंद्रक युक्त होती हैं। इनके किडनी या वृक्क मेटानेफ्रिक प्रकार के होते हैं। मूत्राशय का अभाव होता है और ये यूरिकोटेलिक होते हैं, यानी कि उत्सर्जी पदार्थ यूरिक एसिड व यूरेट क्रिस्टल्स के रूप में होता है। कपाल तंत्रिकाएँ बारह बारह जोड़ी होती हैं, सिर पर एक जोड़ी आइस की होती है जो लेटरल होती हैं। और नेत्र जो है वो इनके बहुत ही शार्प होते हैं, बहुत दूर तक का इनको दिखाई देता है। नेत्र में पैक्टिन पाया जाता है, बाह्य कर्ण का छिद्र पाया जाता है। लिंग्स जो है, सेक्सेस जो है वो अलग अलग होते हैं, यानी कि इनमें लैंगिक विभेदन मिलता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आ, सभी पक्षी अंड प्रजक होते हैं। अंडे बड़े और बहुत ज़्यादा पीतक युक्त होते हैं। अंडे छिद्रयुक्त कैल्शियम कार्बोनेट के कवच द्वारा ढके रहते हैं। नर में मैथुन अंग पाया जाता है, मादा में केवल बायां अंडाशय या ओवरी और ओविडक्ट पाए जाते हैं। सामान्यतः मादा अंडों को इंक्यूबेट करती है, वह इन इनके लिए उसको अंडों पर बैठना होता है और इनमें पेरेंटल केयर, पैतृक सुरक्षा पाई जाती है। और ये होमियोथर्मल होते हैं। इनके शरीर का तापमान जो है वो वातावरण के अनुसार नहीं बदलता, ये समतापी होते हैं, यानी कि इनके शरीर का जो टेम्परेचर है वो स्थिर रहता है। डेवलपमेंट के दौरान एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स या अतिरिक्त भ्रूणीय झिल्लियाँ विकसित होती हैं। परिवर्धन या डेवलपमेंट जो है वो डायरेक्ट होता है इनका। और इनके, इस वर्ग को जैसा मैं बता चुकी हूँ, दो क्लासेस में बांटा, दो सब क्लासेस में बांटा गया है, आर्कियोर्निथीज और नीऑर्निथीज। आर्कियोर्निथीज के सभी पक्षी अब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं और इसका उदाहरण है आर्कियोप्टेरिक्स। नीऑर्निथीज की हम बात करें तो इसमें सभी जीवित पक्षी हैं और इसे चार सुपर ऑर्डर्स में बांटा गया है। सुपर ऑर्डर ओडोंटोग्नेथी, इसके भी सारे जो सदस्य हैं वो विलुप्त हो चुके हैं। इनके मुख में दांत दांत पाए जाते थे। दूसरा सुपर ऑर्डर है पैलियोग्नेथी या रेटेटी भी इसको हम कहते हैं। इसमें ना उड़ सकने वाले बर्ड्स आते हैं। विंग्स जो है वो इनके पंख जो हैं वो अल्प विकसित होते हैं। स्टर्नम में नौतल नहीं पाया जाता और जो उड़ान के लिए काम में आने वाली पेशियाँ हैं वो भी कमज़ोर होती हैं। इसी प्रकार से पाइगो स्टाइल नहीं पाया जाता, यानी कि जो टेल वर्टिब्री हैं वो फ्यूज नहीं होती इनमें। उदाहरण है ऑस्ट्रिच, कीवी एक्सेट्रा या रिया भी हम इसमें कह सकते हैं। तीसरा सुपर ऑर्डर है इम्पेली। ये भी ना उड़ सकने वाले जलीय पक्षी हैं जो बर्फीले प्रदेशों में पाए जाते हैं। अग्रपाद जो है वो फ्लिपर्स में रूपांतरित होते हैं, पर छोटे और स्केल के समान होते हैं। पश्चपाद वेब्ड होते हैं, जालयुक्त होते हैं और मादा बर्फ पर अंडे देती है। इसका उदाहरण अगर हम लें तो पेंगुइन है। चौथा इसका सुपर ऑर्डर है नियोग्नेथी। इसके सभी पक्षी जो हैं वो आधुनिक पक्षी जो आज हमें दिखाई पड़ते हैं, इनमें चोंच पाई जाती है, दांत अनुपस्थित होते हैं और पाइगो स्टाइल पाया जाता है। इसके साथ ही जो फ्लाइट मसल्स या उड़न पेशियाँ हैं वो मजबूत होती हैं और इस सुपर ऑर्डर को 18 ऑर्डर्स में क्लासिफाई किया गया है। इसका उदाहरण अगर अपन लें तो पैवो या मोर, humming bird, lark, cuckoo, picus, woodpecker, great Indian bustard इत्यादि हैं। तो ये था हमारा क्लास Aves का वर्गीकरण। नेक्स्ट टर्न पे हम आ, दूसरी क्लास लेंगे, मैमेलिया के बारे में हम बात करेंगे। धन्यवाद, thank.